हेलो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है GURUKUL PARISAR यूट्यूब चैनल पे। सो बच्चों, आज की क्लास में हम शुरू करने जा रहे हैं यूनिट Geometry का फर्स्ट चैप्टर QUADRILATERALS। So last class के अंदर हमने चैप्टर नंबर फाइव, अ, यूनिट अलजेब्रा का जो चैप्टर फाइव था लीनियर इक्वेशंस एंड इनइक्वेशंस, उसको कंप्लीट किया था। सो, जैसा आप सभी जानते हैं, जो हम यहाँ पे बुक यूज़ कर रहे हैं थ्योरी को पढ़ने के लिए, क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, वो हमारी Essential ICSE Mathematics है फॉर क्लास एट्थ। पब्लिकेशन का नेम हमारा BHARATI BHAWAN है, given by A Das Gupta and A Kumar. So आप सभी ने यहाँ पे वीडियो के थंबनेल में आपने चेक कर लिया होगा जो बुक की इमेज मैंने वहाँ पे पुट की हुई है। सो, चलिए शुरू करते हैं चैप्टर को। सो चैप्टर नंबर वन है हमारा ये Geometry यूनिट के अंदर फर्स्ट चैप्टर है, सो, जिसका नाम है हमारा QUADRILATERALS। सो आप सभी को मालूम होगा QUADRILATERALS होते क्या हैं, प्रीवियस क्लासेस के अंदर आपने स्टडी किया होगा। सो, अगर नहीं मालूम है कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सो, बिल्कुल बेसिक से हम स्टार्ट करेंगे। सो, देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं एक फिगर की, क्लोज्ड फिगर की। क्लोज्ड फिगर क्या होती है? तो अगर आपको थोड़ा बहुत याद हो तो आपने प्रीवियस क्लासेस के अंदर, जूनियर क्लासेस के अंदर आपने फिगर्स के बारे में स्टडी किया होगा। तो बेसिकली दो टाइप की हमारी फिगर होती है। एक फिगर होती है हमारी क्लोज्ड फिगर और एक फिगर होती है हमारी ओपन फिगर। सो दो तरह की हमारी क्या होती हैं, फिगर्स होती हैं। सो क्लोज फिगर, जैसे यहाँ पे नाम से पता चल रहा है, तो क्लोज फिगर हम किसको बोलेंगे? सो ये क्लोज फिगर एक वो फिगर होगी जिसके अंदर क्या होगा, जो स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट होंगे ना, ये दोनों क्या रहेंगे, सेम रहेंगे। जैसे सिंपली मैं यहाँ पे ये एक फिगर बना देता हूँ, तो ये फिगर हमारी क्या है, क्लोज फिगर है। वहीं पे अगर मैं क्या करता हूँ, एंडिंग और स्टार्टिंग पॉइंट दोनों को मैं डिफरेंट रखता हूँ, तो वो ओपन फिगर हो जाएगी। तो जैसा आप देख सकते हैं हमारी, तो ये फिगर तो हमारी क्या है, ये फिगर तो हमारी कैसी है, क्लोज फिगर है, और ये फिगर हमारी क्या है, ये हमारी ओपन फिगर है। नाउ अब इसी के अंदर हमारी क्या आ जाती है ना, क्लोज फिगर के अंदर ही एक और दूसरी टाइप की फिगर आ जाती है जिसको हम बोलते हैं सिंपल क्लोज्ड फिगर। अब सिंपल क्लोज्ड फिगर क्या होती है? तो बेसिकली क्लोज फिगर अभी हमने पढ़ा, क्लोज फिगर एक वो फिगर होगी जिसमें स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट दोनों एक ही होते हैं। नाउ अब सिंपल क्लोज फिगर में क्या डिफरेंस आ जाएगा बेसिकली, तो इसके अंदर डिफरेंस एक ही आएगा, क्या कि सिंपल क्लोज फिगर में क्या होगा, जो भी line segments होंगे ना फिगर के अंदर, वो एक दूसरे को क्या नहीं करेंगे, वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। जैसा मैंने यहाँ पे ये फिगर बनाई तो इसको मैं बोलूँगा एक सिंपल क्लोज फिगर है। वहीं पे अगर मैं क्या बनाता हूँ, मैं एक ये फिगर बनाता हूँ, तो ये हमारी सिंपल क्लोज फिगर नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या कर रहे हैं, line segments एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं।
सो आई होप आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया है। तो QUADRILATERALS हम क्या बोलेंगे, QUADRILATERALS हमारी क्या है, ये हमारी एक तरह की सिंपल क्लोज्ड फिगर्स होते हैं। अब इसके अंदर जो सबसे पहला पॉइंट आता है हमारा, वो आता है हमारा Polygons का। तो QUADRILATERAL में सबसे पहला पॉइंट आता है हमारा Polygons। तो अब ये Polygons क्या होते हैं, तो चलिए देखते हैं। बुक के अंदर हमारी एक डेफिनेशन हमें गिवन है यहाँ पे Polygons की। तो Polygons क्या होते हैं, a closed plane geometrical figure bounded by three or more line segments is called a polygon. तो ये सिंपली एक क्या होगी, एक simple closed plane geometrical figure होगी जिसके अंदर मिनिमम कितनी बाउंड्री होनी चाहिए, जिसके अंदर मिनिमम थ्री बाउंड्री होनी चाहिए। और थ्री के बाद ये मैक्सिमम कितनी भी हो सकती है, थ्री से ज़्यादा कितनी भी हो सकती है हमारी। और ये किससे बनी होंगी, ये सिर्फ line segment से बनी होगी। अब line segment क्या होता है, तो line segment अगर आपको याद हो, बेसिकली आपने थ्री पॉइंट्स को स्टडी किया होगा। एक तो आपने पढ़ा होगा लाइन को, तो सिंपली एक लाइन क्या होती है, एक लाइन हम बोल सकते हैं एक ज्योमेट्रिकल फिगर आप बोल सकते हैं, तो जिसके क्या होती है, इनफाइनाइट लेंथ होती है, मतलब कोई फिक्स लेंथ नहीं होती है, उसकी थिकनेस नहीं होती है कुछ भी। नाउ फिर आपने पढ़ा होगा एक line segment. अब line segment क्या होता है ना, line segment एक वो पार्ट होता है लाइन का जिसकी क्या होती है, एक फिक्स्ड लेंथ होती है, जिसकी क्या होती है, एक फिक्स्ड लेंथ होती है। और एक आपने पढ़ा होगा रे को, तो रे में क्या होता है, रे की जो लेंथ होती है वो फिक्स नहीं होती है, बट इसका क्या होता है, इसका एक एंड पॉइंट होता है, यानी कि एक साइड पे ही ये क्या कर सकती है, ये, अ, लेंथ में इंक्रीज कर सकती है, हम बोल सकते हैं कि ये मूव कर सकती है। सो आई होप आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया है Polygons क्या होते हैं, QUADRILATERALS क्या होते हैं, simple close figure, closed figure, open figure, line seg-, line segment and ray. Now चलिए अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ Polygons की। तो देखिए बेसिकली क्या होता है, जो Polygons होते हैं ना उनको स्पेशल नेम्स दिए गए हैं, किसके बेसिस पे, उनके नंबर ऑफ साइड्स के बेसिस पे, कि जितनी उनकी साइड होगी उसके अकॉर्डिंग उनको एक स्पेशल क्या दिया गया है, एक नेम दिया गया है। अब कैसे हम नेम उनको करते हैं, सो जैसे हमें बोला है कि एक polygon है जिसकी एन साइड है, तो उसको जनरली हम क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे एन गोन बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि क्या है हमारे पास एक polygon हमें बोला गया जिसकी फिफ्टीन साइड्स हैं, तो हम उसको क्या बोलेंगे, फिफ्टीन गोन बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पे फिफ्टीन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, नंबर ऑफ साइड्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे कुछ आपको एग्जाम्पल दिए हुए हैं नीचे टेबल में, जहाँ पे कुछ Polygons दिए हुए हैं, उनके नंबर ऑफ साइड्स और उनके नेम दिए हुए हैं। तो जैसे सबसे पहला आता है three, three number of sides. तो थ्री नंबर ऑफ साइड्स अगर किसी polygon के अंदर है तो हम उसको क्या बोलेंगे, हम उसको बोलेंगे Triangle. नाउ नेक्स्ट आता है फोर साइड्स। तो अगर फोर साइड्स है तो हम उसको बोलेंगे QUADRILATERALS. फाइव साइड्स आती है तो उसको बोलेंगे हम Pentagon. सिक्स साइड्स आती है तो उसको बोलेंगे Hexagon. सेवन साइड्स वाले को बोलेंगे Heptagon. एट साइड्स वाले को बोलेंगे Octagon. नाइन साइड्स वाले को बोलेंगे Nonagon. टेन साइड्स वाले को बोलेंगे Decagon. ट्वेल्व साइड्स वाले को बोलेंगे Dodecagon. तो ये कुछ यहाँ पे एग्जाम्पल्स आपको गिवन थे Polygons के नेम के, किसके बेसिस पे, उनके नंबर ऑफ साइड्स के बेसिस पे। सो आई होप आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गए हैं ये किस तरह से हम उनकी नेमिंग करेंगे Polygons की। तो बेसिकली जो यहाँ पे tri, quadri, penta, hexa, hepta, octa, nona, deca, dodeca, तो ये बेसिकली नंबर ऑफ साइड्स को यहाँ पे क्या कर रहे हैं, रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सो, चलिए अब हम बात करते हैं आगे कुछ और पॉइंट्स की। तो जैसे हमारे पास यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आता है, when all the sides of a polygon are equal in length and all its angles are equal in magnitude then it is called as a regular polygon. तो अगर किसी polygon में जितनी भी साइड्स हैं उसके अंदर, अगर वो सभी क्या हो जाए, वो सभी इक्वल हो जाएं एक दूसरे के साथ और उसके सभी एंगल्स भी इक्वल हो जाएं, तो फिर हम उसको क्या बोलेंगे, उसको हम एक regular polygon बोलेंगे। जैसे चलिए यहाँ पे एग्जाम्पल देखते हैं हम। तो जैसे सपोज करो यहाँ पे मैंने क्या लिया, मैंने यहाँ पे एक Triangle लिया। तो Triangle आप सभी को मालूम है एक polygon होता है जिसकी कितनी साइड्स होती हैं, थ्री साइड्स होती हैं। तो सपोज करो यहाँ पे मैंने क्या बोला कि इसकी ये साइड, ये साइड और ये साइड, तीनों साइड इक्वल हो गई और तीनों एंगल भी क्या हो गए, तीनों एंगल भी इक्वल हो गए। तो बेसिकली इस टाइप को हम क्या बोलते हैं, बेसिकली अगर मैं Triangle की बात करता हूँ तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा एक equilateral triangle हो जाएगा। इसको हम बोलेंगे equilateral triangle. बट साथ साथ में किस कैटेगरी से बिलोंग करता है, Polygons की कैटेगरी से बिलोंग करता है, तो इसको हम एक regular polygon भी बोलेंगे। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक regular polygon हो जाएगा। तो आई होप आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गया है, समझ में आ गया है। ऐसे ही अगर एक QUADRILATERAL है, QUADRILATERAL में सभी साइड्स इक्वल हैं, सभी एंगल्स इक्वल हैं, तो उसको भी हम एक regular polygon बोलेंगे और बेसिकली वो हो जाएगा एक हमारा square. सो नाउ चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट की। तो जैसे यहाँ पे आपको नीचे भी एग्जाम्पल दिया हुआ है कि एक equilateral triangle और एक square, ये हमारे regular polygons के एग्जाम्पल हैं। नाउ अब हम आगे मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। तो ये आता है हमारा next, interior angles of a polygon. Polygon के इंटीरियर एंगल्स की बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि इंटीरियर पोर्शन क्या होता है किसी भी एक फिगर का और एक्सटीरियर पोर्शन क्या होता है। तो जैसा आप देख सकते हैं इस फिगर के अंदर यहाँ पे तो इस फिगर के अंदर अगर आप यहाँ पे देखें तो अगर मैं बात करता हूँ इस पोर्शन की, तो ये क्या है, ये इस फिगर का इंटीरियर पोर्शन है। और जो बाहर है हमारा, तो जो ये बाहर वाला रीजन है, तो ये हमारा क्या है, ये हमारा एक्सटीरियर रीजन है। तो जो भी एंगल हमारे कहाँ पे होंगे, इंटीरियर रीजन के अंदर होंगे, तो उन एंगल्स को हम बोलेंगे इंटीरियर एंगल्स। और जो एंगल इंटीरियर से बाहर होंगे यानी कि एक्सटीरियर पार्ट में होंगे, एक्सटीरियर रीजन में होंगे, उनको हम बोलेंगे एक्सटीरियर एंगल। तो जैसे यहाँ पे मैं बात करता हूँ अगर, तो जैसे ये एंगल हो गया हमारा, ये एंगल हो गया, ये एंगल हो गया, angle E, angle A, so angle A B C D E, तो ये सभी एंगल्स कहाँ पे हैं, इंटीरियर के अंदर प्रेजेंट हैं। तो मैं इनको क्या बोलूँगा, इनको मैं इंटीरियर एंगल्स बोलूँगा। और कितने एंगल्स हैं टोटली हमारे यहाँ पे, फाइव एंगल्स हैं। और कितनी साइड्स हैं हमारी इसके अंदर, ये फाइव साइड्स हैं। तो इसका मतलब ये हमारा एक Pentagon है। इसका मतलब क्या हुआ, Pentagon के अंदर फाइव साइड्स होती हैं और फाइव ही क्या होते हैं, एंगल्स होते हैं। अब हम नेक्स्ट आगे बात करते हैं, तो नेक्स्ट हमारा आता है कॉन्वेक्स polygon. तो कॉन्वेक्स polygon क्या होता है हमारा, तो ध्यान से समझना है यहाँ पे। If all the interior angles of a polygon are less than 180 degree, the polygon is said to be convex and all regular polygons are convex. तो क्या मतलब हुआ इसका? सो इसका सिंपली मीनिंग होता है कि अगर किसी भी polygon के जितने भी इंटीरियर एंगल्स हैं, तो जैसा भी हमने पीछे एग्जाम्पल पढ़ा ये वाला हमारा Pentagon का, तो Pentagon में कितने एंगल्स थे, फाइव एंगल्स थे। तो अगर ये फाइव के फाइव एंगल्स क्या हैं, लेस देन 180 डिग्री हैं, तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, एक हमारा, ये हमारा एक कॉन्वेक्स polygon हो जाएगा। नेक्स्ट थिंग क्या आती है कि जितने भी हमारे regular polygons होते हैं, चाहे वो equilateral triangle हो, चाहे वो square हो, या रेगुलर Pentagon हो, रेगुलर Hexagon हो, या रेगुलर Heptagon हो, कुछ भी हो, अगर उसके सभी साइड्स इक्वल हैं, अब देखिए रेगुलर वर्ड आ गया यहाँ पे, तो इसका मतलब उसकी सभी साइड्स इक्वल होंगी, और सभी साइड्स इक्वल हैं तो सभी एंगल भी इक्वल होंगे, तो वो सिंपली क्या कहलाया जाएगा, वो एक कॉन्वेक्स polygon कहलाया जाएगा। सो आई होप आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गया कॉन्वेक्स polygon का कंसेप्ट। नाउ अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट टाइप के polygon, तो जो आता है हमारा कॉनकेव polygon, या तो हम इसको कॉनकेव polygon बोल सकते हैं, सो कॉनकेव, या फिर हम इसको री एंट्रेंट polygon भी बोल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या होता है ये हमारा polygon. So if at least one of the interior angles of a polygon is greater than 180 degree, या हम बोल सकते हैं कि एक एंगल क्या है, रिफ्लेक्स एंगल है, तो उस polygon को हम क्या बोलेंगे, उस polygon को हम बोलेंगे कॉनकेव या फिर री एंट्रेंट polygon. जैसे यहाँ पे आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, तो ये हमारा एक polygon यहाँ पे गिवन है। तो इस polygon में आप देख सकते हैं जो ये एंगल है, तो ये एंगल मोर देन 180 डिग्री है, यानी कि ये एक रिफ्लेक्स एंगल हो गया यहाँ पे। तो इसी वजह से क्या हुआ, ये polygon हमारा क्या कहलाया जाएगा, ये हमारा कॉनकेव polygon हो जाएगा।
नाउ अब यहाँ पे एक और पॉइंट आपका आता है, वो आता है टाइप्स ऑफ एंगल्स। तो देखिए आपको एक टाइप्स ऑफ एंगल्स मालूम होना चाहिए जो एंगल के टाइप्स होते हैं। सो अगर आपको मालूम है बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं मालूम है चलिए मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ। तो सबसे पहला हमारा एक एंगल आता है, उसको बोलते हैं हम acute angle. So acute angle I hope आपको मालूम ही होगा। सो नहीं मालूम है तो ध्यान से आप सुनना, यहाँ पे समझना। सो एक्यूट एंगल वो एंगल होता है जिसका मेजरमेंट क्या होता है, जिसका मेजरमेंट होता है लेस देन 90 डिग्री, वो 90 डिग्री से कम होगा। तो उन सभी एंगल्स को हम क्या बोलेंगे, एक्यूट एंगल बोलेंगे। नेक्स्ट आता है हमारा क्या, नेक्स्ट आता है हमारा obtuse angle. So next angle हमारा क्या आएगा, नेक्स्ट एंगल आएगा हमारा ऑब्ट्यूज एंगल। अब ऑब्ट्यूज एंगल क्या होता है, सो ऑब्ट्यूज एंगल वो एंगल होगा जिसका मेजरमेंट 90 डिग्री से लेके 180 डिग्री के बीच में होगा, यानी कि 90 से बड़ा होगा वो और 180 से क्या होगा, छोटा होगा। तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे ऑब्ट्यूज एंगल। नेक्स्ट एंगल आता है हमारा straight angle. So straight angle का मीनिंग क्या होता है, ये एक वो एंगल होगा जिसका मेजरमेंट किसके इक्वल होगा, जिसका मेजरमेंट 180 डिग्री के इक्वल होगा। नेक्स्ट आता है हमारा रिफ्लेक्स एंगल। तो रिफ्लेक्स एंगल अभी हमने यहाँ पे पढ़ा भी है कॉनकेव Polygons के अंदर। तो रिफ्लेक्स एंगल एक वो एंगल होते हैं हमारा जिसका जो मेजरमेंट होगा वो 180 डिग्री से लेके 360 डिग्री के बीच में होता है, यानी कि 180 से ज़्यादा होगा, 360 से कम होगा। एंड नेक्स्ट हमारा आ जाता है complete angle. So complete angle हमारा एक वो एंगल होता है जिसका जो मेजरमेंट है वो 360 डिग्री के इक्वल होगा एग्जैक्टली। और एक हमारा ज़ीरो एंगल भी हो जाता है। सो ज़ीरो एंगल हमारा एक वो एंगल होता है जिसका मेजरमेंट ज़ीरो डिग्री होता है हमारा, उसको हम सिंपली ज़ीरो एंगल बोल देते हैं। सो आई होप आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गए हैं सभी पॉइंट्स। नाउ चलिए अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे मूव करते हैं अपने। सो नेक्स्ट टॉपिक हमारा यहाँ पे आता है angle sum property of a polygon. तो देखिए एंगल सम प्रॉपर्टी क्या बताती है polygon की, the sum of the interior angles of a polygon with n sides is two n minus four into right angles. तो क्या मतलब हुआ इसका? इसका सिंपल सा मतलब ये होता है कि अगर आपके पास एक polygon है और उसके अंदर क्या है, एन साइड्स हैं। अब एन का मतलब कुछ भी हो सकता है, वहाँ पे मिनिमम थ्री साइड्स भी हो सकती है, four five six seven eight nine ten कुछ भी हो सकती है। तो उसके जो इंटीरियर एंगल्स होंगे ना, उन इंटीरियर एंगल्स का सम किसके इक्वल होगा, तो उसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला आ गया two n minus four multiply by ninety degree. तो ये हमारे पास फॉर्मूला आ जाता है क्या फाइंड करने के लिए, sum of interior angles find करने के लिए किसी भी एक polygon के अंदर, जहाँ पे जो एन है, एन हमारा क्या है, एन है हमारा नंबर ऑफ साइड्स।
सो आई होप आपको क्लियर हो गया है फॉर्मूला। सो चलिए एक एग्जांपल की बात करते हैं हम यहाँ पे। तो देखिए Triangle अगर मैं यहाँ पे लेता हूँ Triangle, तो Triangle का आप सभी को मालूम है कि Triangle के तीन एंगल्स होते हैं और तीनों एंगल को अगर मैं ऐड करूँगा तो तीनों एंगल का सम कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा। तो चलिए इसको हम प्रूव करते हैं इस फॉर्मूले से जो हमें यहाँ पे ऊपर गिवन है। तो Triangle के अंदर जो एन होगा, एन कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। नंबर ऑफ साइड्स कितनी होगी वहाँ पे, थ्री हो जाएंगे। तो चलिए पुट करते हैं। तो फॉर्मूला हमारा क्या है, two N minus four multiply by ninety degree. तो एन की वैल्यू क्या है, थ्री है, माइनस का फोर मल्टीप्लाई बाय नाइन्टी डिग्री। तो थ्री मल्टीप्लाई बाय टू तो ये हो गया सिक्स माइनस का फोर मल्टीप्लाई बाय नाइन्टी डिग्री, तो ये आ जाएगा two multiply by ninety degree equals to one eighty degree. तो देखिए यहाँ पे हमने प्रूव कर दिया कि जो एंगल सम प्रॉपर्टी होती है Triangle की वो क्या होती है, हमारी वन एट्टी डिग्री होती है। इसी तरह से आप कोई और एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे यहाँ पे हम QUADRILATERAL का एग्जांपल लेते हैं। तो QUADRILATERAL के अंदर क्या होती है हमारी नंबर ऑफ साइड्स, वो फोर होती है हमारी नंबर ऑफ साइड्स। तो जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं the sum of the interior angles of a quadrilateral is, तो QUADRILATERAL के इंटीरियर एंगल्स का सम 360 होता है और फोर साइड्स होती हैं। तो अगर मैं यहाँ पे एन के प्लेस पे फोर लिखता हूँ तो ये हो जाएगा two multiply by four minus four into right angles, तो ये हो जाएगा एट माइनस फोर तो फोर आ जाएगा, and four multiply by ninety तो ये हो जाएगा थ्री सिक्सटी। तो इस तरह से आप फाइंड कर सकते हैं और आप याद भी रख सकते हैं इनको, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हर बार आप सॉल्व करके फाइंड करेंगे, इससे क्या होगा आपका काफ़ी टाइम वेस्ट होगा। तो अगर आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आता है एमसीक्यू की फॉर्म में, फिलअप्स या ट्रू फॉल्स की फॉर्म में आपसे पूछा जाए कि एंगल सम प्रॉपर्टी बताओ Triangle की, तो आप सीधा क्या लिख सकते हो, वन एट्टी डिग्री लिख सकते हो, वो आपको याद रखना है। ऐसे ही पूछ ले QUADRILATERAL, तो QUADRILATERAL का क्या होगा, थ्री सिक्सटी डिग्री होगा। Pentagon का पूछ ले तो Pentagon का क्या होगा, हमारा फाइव फोर्टी डिग्री होगा। तो ऐसे आपको याद भी रखना है इनको, साथ साथ आपको मेथड भी मालूम होना चाहिए, बाय चांस अगर आप भूल गए तो आप कैसे वहाँ पे फाइंड करोगे। सो चलिए अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट। सो ये आते हैं हमारा इंट्रोडक्शन टू QUADRILATERALS। तो अब हम QUADRILATERALS की बात करते हैं। तो QUADRILATERAL होता क्या है? तो QUADRILATERAL हमारा एक polygon होता है जिसमें फोर साइड्स होती हैं और जो QUADRILATERAL है उसको हम डिनोट करते हैं उसके वर्टिसेस से। अब ये वर्टिसेस क्या होते हैं, सो आई होप आपको मालूम होगा, अगर नहीं मालूम है कोई नहीं, मैं बताता हूँ यहाँ पे आपको। तो वर्टिसेस क्या होते हैं, तो वर्टिसेस आप बोल सकते हैं वो पॉइंट्स होते हैं जहाँ पे दो line segments आके एक साथ क्या करते हैं, ज्वाइन करते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ लाइन सेगमेंट ए डी की और ए बी की, तो ये दोनों एक साथ आके क्या कर रहे हैं, यहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं। कौन से पॉइंट पे, ए पॉइंट पे। तो ए क्या हो जाएगा यहाँ पे, ए हमारा क्या हो जाएगा, एक वर्टेक्स हो जाएगा। ऐसे ही बी हो गया, सी हो गया और डी हो गया। तो टोटल कितने वर्टेक्स हो गए हमारे, ये फोर वर्टेक्स हो गए और इनको एक साथ हम वर्टिसेस बोल देते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसको मैं कैसे नेम करूँगा, तो इसको मैं नेम करूँगा quadrilateral A B C D, एक साइक्लिक मैनर में करूँगा यहाँ पे मैं इसको नेम। सो आई होप आप सभी को क्लियर हो गया है। अब या तो मैं इसको ए बी सी डी इस तरह से बोल सकता हूँ, या मैं इसको बोल सकता हूँ ए डी सी बी भी बोल सकता हूँ मैं, क्योंकि ये भी क्या है हमारा एक साइक्लिक मैनर है। बस डिफरेंस क्या है, एक बार मैं यहाँ पे क्लॉकवाइज गया और दूसरी बार मैं यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज गया। सो आई होप आप सभी को क्लियर हो गया अच्छे से कंसेप्ट QUADRILATERALS का। नाउ अब हम बात करते हैं एलिमेंट्स की। Elements of a quadrilateral. Quadrilateral के एलिमेंट्स या उसके पार्ट्स हम बोल सकते हैं। तो जैसा आप सभी को मालूम है QUADRILATERAL में कितनी साइड्स होती हैं, फोर साइड्स होती हैं और फोर ही क्या होते हैं, एंगल्स होते हैं। और जो इसकी साइड्स हैं उनको हम कैसे डिनोट करेंगे, उनको हम A B, B C, C D, D A इस तरह से हम क्या करेंगे, उनको डिनोट करेंगे। अब देखिए याद रखना है आपको QUADRILATERAL में क्या होता है ना, जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया आपको, अगर मैं साइड ए बी लेता हूँ तो ए बी के जस्ट बाद कौन सी साइड आएगी, बी सी आएगी। अगर सपोज मैं बी सी साइड लेता हूँ तो उसके जस्ट बाद कौन सी साइड आएगी, सी डी आएगी। ऐसे अगर मैं साइड कौन सी लेता हूँ, सी डी लेता हूँ, तो उसके जस्ट बाद कौन सी साइड आएगी, डी ए आ जाएगी हमारी। ऐसे अगर मैं साइड डी ए लेता हूँ तो इसके जस्ट बाद कौन सी साइड आएगी, ए बी आ जाएगी हमारी। तो अब देखिए यहाँ पे ये साइड्स ना हमने कैसे ली, यहाँ पे पेयर्स में ली हुई है। तो अब ये बेसिकली जो पेयर्स है ना साइड्स का, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये इनको हम बोलते हैं या तो कॉन्जिक्यूटिव साइड्स या इनको हम बोलेंगे एडजेसेंट साइड्स। तो एडजेसेंट या कॉन्जिक्यूटिव का मीनिंग क्या होता है, जो जस्ट बाद आती है, यानी कि लगातार है। उसी तरह से क्या हो सकती है हमारी अपोजिट साइड्स हो सकती हैं। तो जैसे यहाँ पे ये एग्जाम्पल लिया हुआ है हमने QUADRILATERAL का, तो इस QUADRILATERAL में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर मैं कौन सी साइड लेता हूँ, मैं लेता हूँ साइड ए बी, तो ए बी के जस्ट अपोजिट कौन सी साइड है, ये है हमारी सी डी। और अगर मैं साइड लेता हूँ ए डी, तो ए डी के जस्ट अपोजिट कौन सी है हमारी, ये है बी सी। तो इन साइड्स को हम क्या बोलेंगे, इन साइड्स को हम बोलेंगे अपोजिट साइड्स। अब कंसेक्यूटिव साइड्स में ना क्या चीज़ कॉमन होती है, एक वर्टेक्स कॉमन होता है। वहीं पे अपोजिट साइड्स में क्या होते हैं, वहाँ पे कोई भी वर्टेक्स कॉमन नहीं होता है, या आप बोल सकते हैं कि उनके एंड पॉइंट्स क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। नेक्स्ट आता है एंगल्स। तो QUADRILATERAL में हमने पढ़ा कि इसमें क्या होते हैं, फोर साइड्स हैं, फोर वर्टेक्स हैं, यानी कि फोर ही क्या होंगे हमारे एंगल्स होंगे। और यहाँ पे भी सेम ऐसे ही एडजेसेंट एंगल्स होंगे हमारे और क्या होंगे, अपोजिट एंगल्स होंगे। तो एडजेसेंट एंगल्स या कॉन्जिक्यूटिव एंगल्स यानी कि जो जस्ट बाद आएगा उसके, और अपोजिट एंगल्स जो क्या होंगे, एक दूसरे के अपोजिट होंगे, सामने होंगे। तो जैसे यहाँ पे बोला हमें angle A, angle B, एंगल बी और angle C, angle C angle D, angle D या एंगल ए। तो ये सारे हमारे क्या हैं, ये सारे जो पेयर्स हैं ना हमारे, ये पेयर्स कैसे हैं हमारे, ये हैं हमारे कॉन्जिक्यूटिव एंगल्स के पेयर या एडजेसेंट एंगल्स के पेयर। वहीं पे एंगल ए एंगल सी या एंगल बी और एंगल डी, ये क्या बनाते हैं हमारे, ये बनाते हैं हमारे अपोजिट एंगल्स को। तो I hope आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गए हैं पॉइंट्स। नाउ आगे मूव करते हैं हम। तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है डायगोनल का। तो डायगोनल क्या होता है, तो डायगोनल को आप सीधा क्या बोलोगे कि ये एक line segment है जो किसको ज्वाइन करता है, दो वर्टिसेस को ज्वाइन करता है जो कॉन्जुकेटिव नहीं होंगे, यानी कि वो अपोजिट होंगे, आमने सामने होंगे, एक दूसरे के जस्ट लगातार नहीं होंगे। नाउ अब हम बात करते हैं QUADRILATERAL के अंदर डायगोनल्स कितने होंगे। तो बेसिकली एक QUADRILATERAL के अंदर यानी कि फोर साइड्स का QUADRILATERAL होगा हमारा, तो उसके अंदर क्या होंगे हमारे, टू डायगोनल्स होंगे। तो जैसा आप यहाँ पे एग्जांपल देख सकते हैं, तो एक डायगोनल तो हमारा हो गया ए सी और दूसरा डायगोनल हो गया हमारा बी डी। तो इस QUADRILATERAL के अंदर कितने डायगोनल्स हैं, दो डायगोनल्स हैं। सो I hope आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गए हैं सभी पॉइंट्स। सो now चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। तो ये आता है हमारा angle sum property. So angle sum property of a quadrilateral. So basically क्या बताती है प्रॉपर्टी, तो ये हमें बताती है कि जो सम होता है ना, all the angles of a quadrilateral is 360 degree. So quadrilateral में कितने एंगल्स होंगे, वो फोर एंगल्स होंगे हमारे, और अगर मैं फोर एंगल्स को उनको ऐड करूँगा तो कितना आएगा उनका सम, तो वो हमेशा 360 आएगा। तो जो भी हमने पीछे भी पढ़ा था फॉर्मूला, वहाँ पे हमने फाइंड किया था कि अगर आपके कोई, कोई भी polygon गिवन है एन साइड्स का, तो कैसे आप उसके इंटीरियर एंगल का सम फाइंड करोगे। सो I hope आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गए हैं ये पॉइंट्स। तो इन पॉइंट्स के बेसिस पे अब हमारे यहाँ पे क्या आते हैं, क्वेश्चंस आते हैं। तो सबसे फर्स्ट हमारी एक्सरसाइज आती है यहाँ पे एक्सरसाइज वन ए। तो चलिए इस क्वेश्चंस को देखते हैं यहाँ पे एक्सरसाइज वन ए के। तो सबसे फर्स्ट हमारा यहाँ पे क्वेश्चन है फिल इन दी ब्लैंक्स। तो फिल इन दी ब्लैंक्स है हमारे, तो चलिए देखते हैं यहाँ पे। तो सबसे फर्स्ट हमारा यहाँ पे क्या आता है, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, a quadrilateral is a polygon with dash sides. तो QUADRILATERAL एक polygon है जिसके अंदर कितनी साइड्स होती हैं, तो जिसके अंदर हमारी फोर साइड्स होती हैं। नेक्स्ट फिलअप आता है हमारा a quadrilateral has dash angles. तो QUADRILATERAL में कितने एंगल्स होते हैं हमारे, तो QUADRILATERAL में हमारे फोर एंगल्स होते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा a quadrilateral has dash diagonals. Quadrilateral में कितने डायगोनल्स होंगे, तो QUADRILATERALS में हमारे एक QUADRILATERAL में दो डायगोनल होते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा the sum of all the angles of a quadrilateral equals to dash right angles. तो देखिए एक QUADRILATERAL में जो एंगल सम प्रॉपर्टी होती है वो कितनी होती है, वो होती है 360 डिग्री। अब हमें फाइंड करना है इस 360 डिग्री में कितने राइट एंगल हो सकते हैं। तो एक राइट एंगल का मेजरमेंट कितना होगा, वो होता है 90 डिग्री। तो सीधा हम इसको डिवाइड कर देंगे तो 0 से 0 कैंसिल, 9 से 36 कैंसिल 4 टाइम्स। तो इसका मतलब एक QUADRILATERAL में टोटल कितने राइट एंगल्स हो सकते हैं, 4 राइट एंगल्स हो सकते हैं। सो आई होप आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गया है ये। नाउ चलिए अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो सेकंड क्वेश्चन हमारा यहाँ पे आता है, in the adjoining figure P Q R S is a quadrilateral. तो ये हमें यहाँ पे फिगर गिवन है, तो हमें बोला गया है ये फिगर जो है पी क्यू आर एस ये QUADRILATERAL है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें नेम करना है all the pairs of adjacent sides. तो यहाँ पे जोन जोन से भी एडजेसेंट साइड्स हैं हमें उनको क्या करना है, उनका नेम करना है, उनको लिखना है यहाँ पे। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं एडजेसेंट साइड्स को। तो एडजेसेंट साइड्स मैंने यहाँ पे बताया था आपको कि जिनके पास क्या होता है, कॉमन वर्टेक्स होता है, या जो साइड्स जस्ट बाद में आएगी लगातार हम बोल सकते हैं। तो सबसे फर्स्ट हमारा जो पेयर होगा एडजेसेंट साइड्स का, तो वो जाएगा हमारा पी क्यू। तो सपोज मैं अगर पी क्यू साइड ले रहा हूँ तो इसके एडजेसेंट कौन सी साइड से, ये हमारी क्यू आर। तो P Q and Q R, तो ये हमारा फर्स्ट पेयर हो गया। नेक्स्ट अगर मैं ले रहा हूँ क्यू आर, तो क्यू आर के साथ पे कौन सी एडजेसेंट साइड होगी, तो वो जाएगी हमारी आर एस। ऐसी अगर मैं ले रहा हूँ आर एस साइड, तो इसके एडजेसेंट में कौन सी साइड हो जाएगी, वो जाएगी एस पी। और अगर मैं एस पी साइड ले रहा हूँ तो इसके एडजेसेंट पे कौन सी साइड हो जाएगी, तो वो हो जाएगी हमारी पी क्यू। तो ये हमारे क्या हो गए यहाँ पे 4 पेयर्स हो गए हैं एडजेसेंट साइड्स के। ऐसी अब हमें यहाँ पे क्या लिखना है, अब हमें लिखना है यहाँ पे सेकंड पार्ट में name all the pairs of opposite sides. तो बेसिकली QUADRILATERAL में कितने पेयर होंगे अपोजिट साइड्स के, 2 पेयर्स होते हैं। तो कौन-कौन से होंगे, तो अगर मैं यहाँ पे ले रहा हूँ पी क्यू साइड, तो पी क्यू के जस्ट अपोजिट उसके सामने कौन सी साइड है, एस आर है। और नेक्स्ट अगर मैं ले रहा हूँ क्यू आर, तो क्यू आर के जस्ट अपोजिट उसके सामने कौन सी साइड है, वो है हमारी पी एस। तो ये दोनों हमारे क्या हो जाएंगे, ये दोनों हमारी यहाँ पे पेयर हो जाएंगे अपोजिट साइड्स के। नेक्स्ट आता है हमारा यहाँ पे name the pairs of adjacent angles. तो एडजेसेंट एंगल्स के हमें पेयर बताने हैं। तो जैसे हमने एडजेसेंट साइड्स के पेयर बताए थे, ऐसे ही एडजेसेंट एंगल्स के पेयर होंगे। और कितने पेयर होंगे, हमारे 4 पेयर्स होंगे। तो आपको याद भी रखना है यहाँ पे। तो अगर सपोज करो मैं लेता हूँ एंगल पी, तो एंगल पी के एडजेसेंट कौन सा एंगल होगा, एंगल क्यू हो जाएगा। ऐसे एंगल क्यू के एडजेसेंट में कौन सा एंगल हो जाएगा, एंगल आर हो जाएगा।
ऐसे ही एंगल आर, एंगल आर के एडजेसेंट में कौन सा एंगल हो जाएगा, एंगल एस हो जाएगा। और ऐसे ही एंगल एस, एस के एडजेसेंट में उसके जस्ट बाद कौन सा एंगल आएगा, एंगल पी आएगा। तो ये हमारे क्या हो गए यहाँ पे फोर पेयर्स हो गए हैं एडजेसेंट एंगल्स के। नाउ नेक्स्ट फोर्थ पार्ट आता है हमारा, name the pairs of opposite angles. तो जैसे हमने अपोजिट साइड्स के पेयर बनाए थे ऐसे ही अपोजिट एंगल्स के पेयर होंगे। तो दो अपोजिट साइड्स के पेयर होते हैं तो ऐसे ही दो अपोजिट एंगल्स के पेयर होते हैं। तो अगर मैं एंगल लेता हूँ पी, तो पी के जस्ट अपोजिट कौन सा एंगल है, ये है एंगल आर। और ऐसे ही अगर मैं लेता हूँ एंगल क्यू, तो एंगल क्यू के जस्ट अपोजिट उसके सामने कौन सा एंगल है, वो है एंगल एस। तो ये दोनों हमारे क्या हो गए, ये दोनों हमारे यहाँ पे पेयर्स हो गए हैं अपोजिट एंगल्स के। नाउ फिफ्थ पार्ट, तो फिफ्थ पार्ट में हमें बोला है नेम ऑल दी डायगोनल्स। तो अभी हमने पीछे जस्ट पढ़ा कि एक QUADRILATERALS में कितने डायगोनल होंगे, तो दो डायगोनल होते हैं। तो कौन-कौन से होंगे, तो अपोजिट वर्टिसेस को अगर मैं ज्वाइन करता हूँ क्यू को एस के साथ और पी को आर के साथ, तो ये दोनों हमारे क्या हो जाएंगे यहाँ पे, ये दोनों हमारे यहाँ पे डायगोनल्स हो जाएंगे। तो डायगोनल फर्स्ट हो गया हमारा पी आर और सेकंड डायगोनल हो गया हमारा यहाँ पे क्यू एस। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो गए हैं, डायगोनल हो गए हैं। सो आई होप आपको अच्छे से सेकंड क्वेश्चन समझ में आ गया है। तो देखिए बिल्कुल बेसिक सिंपल क्वेश्चन था। सो चलिए अब हम मूव करते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। तो थर्ड क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट, तो थर्ड क्वेश्चन में हमें यहाँ पे बोला है the three angles of a quadrilateral are 115 degree, 78 degree and 84 degree, find the fourth angle. तो आपको बोला है QUADRILATERALS है, QUADRILATERALS के तीन एंगल्स हमें गिवन है, तो बताओ फोर्थ एंगल कितना होगा हमारा। तो जैसे आप सभी को मालूम है angle sum property of a quadrilateral, तो सिंपली आप क्या लिखोगे, third question first part by angle sum property, angle sum property of a quadrilateral. So quadrilateral की जो एंगल सम प्रॉपर्टी होती है उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, तो उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, तीनों एंगल, चारों एंगल्स का सम 360 डिग्री के इक्वल होगा। And you can assume let the fourth angle, let the fourth angle be x degree. और आपने क्या मान लिया है कि जो फोर्थ एंगल जो आपको फाइंड करना है कि वो एक्स डिग्री है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा 115 degree plus 78 degree plus 84 degree plus x degree will be equals to 360 degree. Now अब हमें इन सभी को क्या करना है, ऐड करना है, और फिर इनको मैं दूसरी साइड लेके जाऊंगा और क्या कर दूंगा, 360 से माइनस कर दूंगा।
सो इन तीनों एंगल्स का जो सम आएगा वो आएगा 277 degree plus x degree equals to 360 degree. So x degree will be equals to 360 degree minus 277 degree. तो x हमारा कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 83 डिग्री। यानी कि जो फोर्थ एंगल होगा हमारा वो क्या होगा, वो हमारा 83 डिग्री के इक्वल होगा। तो सिंपल सा यहाँ पे लिख सकता हूँ fourth angle. So fourth angle हमारा क्या हो जाएगा, 83 डिग्री के इक्वल हो जाएगा। सो आई होप आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गया है पार्ट। नाउ चलिए अब हम मूव करते हैं थर्ड क्वेश्चन के सेकंड पार्ट पे। सो अब हम सेकंड पार्ट की यहाँ पे बात करते हैं। तो सेकंड पार्ट भी सेम हमें गिवन है, find the fourth angle of a quadrilateral if its three angles are 98 degree, 115 degree and 77 degree. तो सेम आप क्या कर सकते हैं, let, let the fourth angle, let the fourth angle be x degree, then by angle sum property, by angle sum property of a quadrilateral, quadrilateral की एंगल सम प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा आपका 98 degree plus 115 degree plus 77 degree plus x will be equals to 360 degree. So जब आप इन तीनों को ऐड करोगे तो वो आ जाएगा आपका 290 degree plus x degree equals to 360 degree. तो x हमारा क्या हो जाएगा, 360 डिग्री माइनस 290 डिग्री, और ये आ जाएगा हमारा कितना, 70 डिग्री। तो x की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, 70 डिग्री आ गई। यानी कि जो फोर्थ एंगल है हमारा यहाँ पे वो किसके इक्वल होगा, वो हमारा 70 डिग्री के इक्वल होगा। सो आई होप आप सभी को क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया है। सो चलिए नाउ अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फोर्थ क्वेश्चन पे। तो फोर्थ क्वेश्चन में हमें क्या बोला है, फोर्थ क्वेश्चन में हमें बोला है the angles of a quadrilateral are in the ratio 1 ratio 2 ratio 3 ratio 4, find all the angles. तो इस बार हमें एंगल्स की वैल्यू नहीं दी है, लेकिन हमें दिया हुआ है कि वो एंगल्स इस रेशो में गिवन है। तो अब हमें 4 के 4 एंगल्स को क्या करना है, फाइंड करना है। तो चलिए देखते हैं हम कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो ध्यान से आपको यहाँ पे देखना है सॉल्यूशन।
तो फोर्थ क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट, तो आप यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, आप सिंपली यहाँ पे बोल सकते हैं let the angles of the quadrilateral. So language को ध्यान रखना है आपको, लैंग्वेज का ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा। Let the angles of the quadrilateral of the quadrilateral be one x, two x, three x and four x. तो जो हमें रेशो गिवन थी एंगल्स की, तो हमने वहाँ से एज्यूम कर लिया है कि जो एंगल्स हैं वो हमारे one x, two x, three x और फोर एक्स हैं। So now by angle sum property, by angle sum property of a quadrilateral, तो क्या हो जाएगा, one x plus two x plus three x plus four x equals to three sixty degree. Now अब हमें इन सभी को क्या करना है, ऐड करना है। तो जब आप इन सभी को ऐड करोगे तो ये आ जाएगा हमारा ten x equals to three sixty degree. तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी हमारी three sixty degree divided by ten. तो ये सिंपल हमारा क्या आ जाएगा, थर्टी सिक्स डिग्री आ जाएगा। तो जो x की वैल्यू है अब वो आ गई है हमारे पास थर्टी सिक्स डिग्री। अब हमें क्या करना है, अब हमें सभी एंगल्स को फाइंड करना है। तो फर्स्ट एंगल किसके इक्वल है, वन एक्स के इक्वल है, तो यानी कि ये तो सिंपल सा हमारा थर्टी सिक्स डिग्री के इक्वल हो जाएगा। सेकंड एंगल हमारा टू एक्स के इक्वल है, तो two multiply by thirty six degree, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सेवेंटी टू डिग्री हो जाएगा। थर्ड एंगल हमारा थ्री एक्स है, तो three multiply by thirty six degree, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, वन हंड्रेड एट डिग्री हो जाएगा। फोर्थ एंगल है हमारा फोर एक्स, तो ये हो जाएगा four multiply by thirty six degree, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, वन फोर्टी फोर डिग्री हो जाएगा। सो, ये हमारे क्या आ गए हैं, फोर के फोर एंगल्स आ गए हैं, thirty six degree, seventy two, one hundred eight and one forty four. Now अब आप यहाँ से अपने आंसर को वेरीफाई भी कर सकते हैं। कैसे, अगर आप इन फोर एंगल्स को ऐड करोगे तो इनका सम क्या आएगा, थ्री सिक्सटी डिग्री ही आएगा। और अगर सपोज वो थ्री सिक्सटी डिग्री नहीं आ रहा है, that means आपने क्वेश्चन में कहीं पे क्या कर दी है, कोई मिस्टेक कर दी है। सो now चलिए अब हम मूव करते हैं फोर्थ क्वेश्चन सेकंड पार्ट पे। तो सेकंड पार्ट में बोला है the angles of a quadrilateral are in the ratio two ratio five ratio seven ratio ten, find the four angles. तो दिस टाइम हमें अगेन जो एंगल्स हैं वो रेशो में दिए हुए हैं। तो चलिए अब हम सभी एंगल्स को फाइंड करते हैं। तो fourth question second part, so same ऐसे हम क्या करेंगे, let the angles, let the Angles of the quadrilateral, जो QUADRILATERAL है उसके जो एंगल्स हैं वो सपोज हमने इस बार भी हमने क्या मान लिए हैं, B two x, five x, seven x and ten x हो गए हैं। So by angle sum property, angle sum property of a quadrilateral, of a quadrilateral, तो क्या मीन्स होगा इसका, two x plus five x plus seven x plus ten x will be equals to three sixty degree. So clear हो गया सभी को। नाउ अब हम यहाँ पे इनको सभी को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। सो ये आ जाएगा हमारा twenty four x equals to three sixty degree. So x will be equals to three sixty degree divided by twenty four. So twenty four three sixty को डिवाइड करेगा कितने टाइम्स, फिफ्टीन टाइम्स। तो x की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, ये फिफ्टीन डिग्री आ गई। तो अब हम बात करते हैं एंगल की। तो फर्स्ट एंगल हमारा क्या है, टू एक्स के इक्वल है, तो ये हो जाएगा टू मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा thirty degree. Now second angle है हमारा फाइव एक्स, तो ये हो जाएगा फाइव मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन, तो ये आ जाएगा हमारा सेवेंटी फाइव डिग्री। नेक्स्ट एंगल है हमारा सेवन एक्स, तो ये हो जाएगा सेवन मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा हमारा one hundred five x. Next angle है हमारा टेन एक्स, तो ये हो जाएगा टेन मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा वन फिफ्टी डिग्री। तो ये हमारे फोर के फोर एंगल्स हमने यहाँ पे फाइंड कर लिए हैं, thirty degree, seventy five degree, one hundred five and one fifty. So यहाँ पे भी आप वापस से क्या कर सकते हैं, अपने आंसर को वेरीफाई कर सकते हैं। कैसे, इन चारों एंगल को अगर आप ऐड करोगे तो इनका सम थ्री सिक्सटी डिग्री आएगा। सो अगर वो थ्री सिक्सटी डिग्री आ रहा है दैट मीन्स आपका क्वेश्चन सही है। सो आई होप आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गए हैं फोर क्वेश्चंस। सो चलिए आज की क्लास में हम इतने ही क्वेश्चंस रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम क्वेश्चन नंबर फाइव से स्टार्ट करेंगे। सो थैंक यू प्यारे बच्चों क्लास को ज्वाइन करने के लिए। और अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे से क्लियर हो गए हैं then please like this class, share it with your friends and please also subscribe the channel. So हम नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। सो थैंक यू प्यारे बच्चों।